In this module we will discuss curation of collection. यानी जब हम सिस्टमैटिक कलेक्शन करते हैं तो इस कलेक्शन को म्यूजियम के अंदर किस तरीके से मेंटेन किया जाता है, इसको जानने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि एक क्यूरेटर क्या है। क्यूरेटर बेसिकली वो पर्सन है हु मैनेजेस, एडमिनिस्टर्स और ऑर्गेनाइजेस ए कलेक्शन फॉर एग्जीबिशन। हर जो म्यूजियम है, एक स्मॉल जो म्यूजियम होता है उसके अंदर कम से कम एक क्यूरेटर ज़रूर मौजूद होता है। इसका काम उस म्यूजियम के अंदर जो कलेक्शन है उसको मैनेज करना होता है, जबकि जो क्यूरेशन है ये वो प्रोसेस है जिसके अंदर वो जो कलेक्टेड मटेरियल होता है उसको आइडेंटिफाई करता है और उस एनिमल जो कलेक्शन है उसको ऑर्गेनाइज करता है। अब तकरीबन हर जो म्यूज़ियम है उसके अंदर एक क्यूरेटर लाजमी होता है, लेकिन जो बड़े म्यूज़ियम होते हैं, बड़े म्यूज़ियम्स के अंदर एक से ज़्यादा क्यूरेटर्स मौजूद होते हैं। अब जो बड़े म्यूज़ियम्स हैं उसके अंदर क्योंकि जो कलेक्शन का जो वॉल्यूम है वो ज़्यादा होता है और आमतौर पर हर ग्रुप का एक अलहदा सेक्शन होता है, तो यहाँ पे जो ज़्यादा क्यूरेटर्स होते हैं ये स्पेशलाइज्ड होते हैं। हर क्यूरेटर क्यूरेटर जो होता है वो स्पेशलाइज्ड होता है किसी एक पार्टिकुलर ग्रुप के लिए। फॉर एग्जांपल अरेक्निड्स के लिए एक स्पेशल क्यूरेटर है, एनालिड्स के लिए एक अलहदा क्यूरेटर है, इकाइनोडर्म्स के लिए एक अलहदा क्यूरेटर है। तो बड़े म्यूजियम जो है उसके अंदर नंबर ऑफ क्यूरेटर्स ज़्यादा होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम एक बड़े म्यूजियम जैसे कि American Museum of Natural History New York की बात करें तो ये एक बहुत बड़ा म्यूजियम है। इसके अंदर हर एनिमल ग्रुप के लिए एक अलहदा सेक्शन मौजूद है। इवन अगर हम इनवर्टिब्रेट्स की बात करें तो इनवर्टिब्रेट्स के हर फाइलम के लिए वहाँ पे एक अलहदा क्यूरेटर अवेलेबल है जो कि अपने अपने फील्ड के लिहाज से एक्सपर्ट होता है और वो रिस्पॉन्सिबल होता है अपने ग्रुप की कलेक्शन की आइडेंटिफिकेशन के लिए और उसकी मैनेजमेंट के लिए। अब एक म्यूजियम के अंदर जो कलेक्शन होती है उसको प्रॉपर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस जगह पे कलेक्शन रखी जानी चाहिए उसको एक तो वो बिल्डिंग फायर प्रूफ होनी चाहिए, डस्ट प्रूफ होनी चाहिए, उसके अलावा वो एयर कंडीशन बिल्डिंग होनी चाहिए। अब जब एक क्यूरेटर म्यूज़ियम के अंदर एक कलेक्शन को मैनेज करता है तो वो हर स्पेसिमन को एक म्यूज़ियम नंबर अलॉट करता है। उसके अलावा ये जो एनिमल है इसका एक ओरिजिनल फील्ड नंबर मौजूद होता है। जब इसको फील्ड से कलेक्ट किया गया होता है तो जो रिसर्चर है उसने इसको एक नंबर अलॉट किया होता है। इसी तरीके से इसका जो साइंटिफिक नेम, एटलीस्ट उसकी जो जीनस का नेम है वो ज़रूर मौजूद होता है। इसके साथ उसको कहाँ से कलेक्ट किया गया, उसकी एग्जैक्ट लोकेलिटी, उसके बाद डेट ऑफ कलेक्शन, किस डेट को उसको कलेक्ट किया गया, और कलेक्टर का नाम क्या था, किस कलेक्टर ने उसको कलेक्ट किया, इवन जो है उसके कोऑर्डिनेट्स भी शामिल किए जाते हैं ताकि बाद में अगर कोई रिसर्चर जो है वहाँ उस टाइप लोकेलिटी के पास जाना चाहे तो वहाँ वो जा सकता है आसानी से। इसी तरीके से अगर कोई स्पेशल रिमार्क्स हैं तो वो लिखे जाते हैं। शुरू शुरू के अंदर ये किया जाता था कि बाकायदा कार्ड सिस्टम मेंटेन किया जाता था, कार्ड्स के ऊपर ये तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद होती थी। लेकिन अब ये जो कार्ड सिस्टम है आहिस्ता आहिस्ता इसको रिप्लेस किया जा रहा है with the electronic data processing. इसके अलावा जो एक क्यूरेटर है वो इस चीज़ के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है कि अगर उस कलेक्शन में से कोई स्पेसिमन किसी रिसर्चर को चाहिए तो वो मटेरियल जो है उसको प्रोवाइड करे। समटाइम कुछ रिसर्चर्स ऐसे होते हैं जो कि किसी एक पार्टिकुलर ग्रुप के ऊपर काम कर रहे होते हैं, उनको अपनी स्टडी के लिए कुछ मटेरियल जो है उधार चाहिए होता है, तो वो क्यूरेटर से रिक्वेस्ट करके जो भी उसकी फॉर्मल प्रोसीडिंग्स हैं, जो भी प्रोसीजर्स हैं, उसको कंप्लीट करने के बाद वो म्यूज़ियम से जो कलेक्शन है वो उधार ले सकता है। तो ये तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है एक क्यूरेटर की है।